examvidyalaya को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। जय हिंद।
हेलो दोस्तों, मैं AKASH SHEKHAWAT आप सभी का स्वागत करता हूं अपने आपके यूट्यूब चैनल examvidyalaya में। चलिए आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी के लिए, क्योंकि आज मैं वो क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपके प्रीवियस ईयर में रेलवे में पूछे गए सवाल हैं। ठीक है, तो आप बने रहिए चैनल पे और वीडियो पूरी एंड तक देखिए। आप वीडियोस को स्टार्टिंग में देखते हैं, बाद बाकी पूरी वीडियोस नहीं देखते हैं, तो आपके लिए आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरी देखें। मैं आपको वही सवाल बता रहा हूँ जो आने की संभावना है या आप प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवाल हैं। ठीक है, तो हो जाओ तैयार जहरीली ट्रिक के साथ। बिल्कुल सही सुना आपने। देखिए बहुत ही अच्छी ट्रिक लेके आया हूँ आप सभी के लिए। आपको पेन उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, क्योंकि जितने भी आपके लिए मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ मुँह जुबानी आप सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन देखेंगे आंसर देंगे, क्वेश्चन देखेंगे आंसर देंगे। चलिए आपको शुरुआत करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। देखिए क्वेश्चन है आपका, एक वितरण का माध्य 80 और मानक विचलन 16 है, तो विचरण गुणांक का मान क्या है? देखिए क्या मैंने आपसे कहा, एक वितरण का माध्य 80 और मानक विचलन 16 है, विचरण का गुणांक का मान क्या है? देखिए वैसे अगर विचरण का गुणांक मान होता है, इसका फॉर्मूला होता है आपका कि मानक विचलन अपॉन वितरण का माध्य जो कि 80 है मल्टीप्लाई 100। ठीक है, ओके। विचरण का मान कितना है? विचरण मानक विचलन का मान है आपका 16 और ठीक है, मानक विचलन का मान आपका 16 है और विचरण का माध्य आपका 80 है, मल्टीप्लाई इंटू 16, आपका दैट्स ऑल, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए 0 से 0 गया, ठीक है, आठ दूनी सोलह, बीस का बीस परसेंट आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा? 20%, आपका राइट आंसर आ जाएगा 20%। ठीक है, अगर आप, आप कंफ्यूजन होते हैं कि मतलब कि अगर मान लो आपको फॉर्मूला याद नहीं है, ठीक है, ये तो आपका रहा बेसिक क्वेश्चन। अगर आप ये कहेंगे आपको फॉर्मूला याद नहीं है, फॉर्मूला आपको मतलब ये ध्यान नहीं है कि आपका 16 पहले आएगा ऊपर आएगा या 80 नहीं ऊपर आएगा। ठीक है, क्वेश्चन तो ये होता है, मान लो एग्जाम है और एग्जाम में इतना टाइम नहीं मिलता कि हमें एकदम फॉर्मूला ये रटना पड़े। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ आपको फॉर्मूला रटने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। देखिए इन सवालों में क्या होता है कि अक्सर का इसमें पूछे जाते हैं, जितने भी सवाल पूछे जाएंगे आपको एग्जाम में, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। और ऐसा नहीं है ये क्वेश्चन मैं आपको लेके आया हूँ कहीं से उठा के, जितने भी मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा आपको 5 से केवल 6 क्वेश्चन मिलेंगे इस वीडियो में, वो भी जितने भी क्वेश्चन है सब आपको प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवाल हैं। ठीक है, चलिए तो देखिए इसमें एक क्वेश्चन, इसमें एक ट्रिक होती है कि जितने भी जो छोटी क्वांटिटी होती है, जैसे 80 और 16 दो संख्या दे रखी है इस क्वेश्चन में, ठीक है, इसमें सबसे छोटी कौन सी है? 16 है, तो 16 संख्या जो होगी वो ऊपर आएगी, जो सोलह संख्या है वो ऊपर आएगी और बड़ी संख्या नीचे आएगी, मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है। बस सारे सवाल में यही ट्रिक है, ठीक है। मानक विचलन हमेशा ऊपर आता है और वितरण का माध्य नीचे आता है और मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड से, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। मैंने आपको फिर बताया कभी भी ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं होगा जिसमें कि मानक विचलन की संख्या आपको बड़ी मिले और वितरण का माध्य आपका छोटा मिले, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। किसी भी आप कोई भी एक कोई भी क्वेश्चन उठा लो, हर एक क्वेश्चन में आपको मानक विचलन का माध्य छोटा मिलेगा और वितरण का माध्य आपको मिलेगा बड़ा, ठीक है। तो इसी तरह से आप सोलह बटे अस्सी मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा बीस परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो दो मिनट के लिए पुश कीजिए, क्वेश्चन का आंसर खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन है, एक वितरण का माध्य तेरह और मानक विचलन सात है, विचरण गुणांक का मान क्या है? आपके ऑप्शन है पचास परसेंट, छिहत्तर पॉइंट सतहत्तर परसेंट, तिरपन पॉइंट एट फाइव परसेंट या option D thirty eight point eight eight percent. मैंने आपको क्या बताया, छोटी संख्या ऊपर बड़ी संख्या नीचे, मल्टीप्लाई हंड्रेड से, डेथ सॉल्व, कोई ट्रिक नहीं, ठीक है। तेरह मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है, ऊपर कितना हो गया सात सौ, नीचे कितना हो गया तेरह, ठीक है। अब देखिए तेरह पंजे पैंसठ, हम आपको बता पाँच बार तो जाएगा, ये तो कंफर्म है कि पाँच बार जाएगा। पाँच पे कौन सी है, एक ये है और एक ये है, ठीक है, दो ऑप्शन है। अब इस तरह से आपके यानी कि दो ऑप्शन तो आपके कैंसिल हो गए, क्लियर है। आपको पता पचास परसेंट तो जाएगा नहीं, क्लियर क्लियर, तो कितना कटेगा, पॉइंट में तो आएगा, तो पॉइंट में आएगा तो तिरपन पॉइंट पिचासी। ये क्वेश्चन जो भी मैं कराया है ना, ये आपको प्रीवियस ईयर में एनटीपीसी में दो हज़ार सोलह में क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। आप विश्वास नहीं है तो आप वीडियो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है, उसमें आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वितरण का माध्य बीस और मानक विचलन चार है, छोटी संख्या ऊपर बड़ी संख्या नीचे, चार बटे बीस इंटू हंड्रेड, बीस पंजे सौ, पाँच चौक बीस, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो दो मिनट के लिए पुश कीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके NTPCRRB में दो हज़ार सोलह में फिर पूछा गया है। मैं जितने ही बता रहा हूँ, जितने भी मैं पाँच से छः क्वेश्चन लेके आया हूँ, सारे के सारे आपको एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवाल हैं, ठीक है ना। अब मैंने क्या बताया था आपको, छोटी संख्या ऊपर बड़ी संख्या नीचे, अपॉन चालीस मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से, that's all.
ठीक है, तो सौ बटे चार यानी कि पच्चीस परसेंट, कितना आया? पच्चीस परसेंट। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, छोटी संख्या ऊपर बड़ी संख्या नीचे, मल्टीप्लाई हंड्रेड से करना है, हंड्रेड से हंड्रेड, सत्तर percent is a right answer. Clear, कुछ समझ में आया? इसका फॉर्मूला वैसे ही होता है कि विचरण गुणांक बराबर मानक विचलन अपॉन वितरण का माध्य, वितरण का माध्य, ठीक है, वितरण का माध्य। अगर आप अब इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है, मैं जानता हूँ इस टॉपिक में होता ही कंफ्यूजिंग है, क्योंकि एग्जाम टाइम में हमें याद नहीं रहता कि वितरण का माध्य नीचे आएगा या मानक विचलन नीचे आएगा। इसीलिए मैं आपके लिए यही ट्रिक बता रहा हूँ कि जो भी आपको छोटी वैल्यू होगी वो ऊपर आएगी और बची कुची वैल्यू आपको जो बड़ी होगी वो नीचे आएगी। ठीक है, अगर इसमें तो बहुत सिंपल लॉजिक है इस वाले क्वेश्चन में, जैसे कि अगर मान लो आपको वितरण का माध्य हंड्रेड परसेंट दे रखा है, तो अगर दूसरी वाली संख्या जो मानक विचलन दे रखी है यही आपका आंसर होता है सत्तर परसेंट। अगर मान लो या विचरण का माध्य अस्सी दे रखा होता, ठीक है, तो इसका राइट आंसर आता कि अस्सी, क्योंकि आपको देखो आप जानते हैं मानक बतर बड़ी संख्या तो नीचे आती है वो हंड्रेड से कैंसिल हो जाएगी। ठीक है, ये हंड्रेड है, अगर मल्टीप्लाई में हंड्रेड होता है तो वो तो कैंसिल हो ही जाएगी, तो जितना भी आंसर होगा मानक विचलन, अगर वितरण का माध्य हंड्रेड है तो मानक विचलन जितना होगा वही राइट आंसर होगा। ठीक है, तो ये आपके क्वेश्चन है। तो कैसी लगी वीडियो आप ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने examvidyalaya को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं कि इस चैनल पे आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल आपके लिए वीडियोस मिलेंगी। केवल दो दो मिनट की, दो दो मिनट की ऐसी वीडियोस लेके आऊँगा मैं, जो कि आपके प्रीवियस ईयर में एनटीपीसी में पूछे गए सवाल हैं। ठीक है ना, और आपको पता है कि एनटीपीसी का एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी आया, तो ये आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। फरवरी में इसका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। ऐसी बहुत ही ज़्यादा छोटी-छोटी वीडियोज़ लेके आऊँगा आप सभी के लिए मैं। ठीक है, तो आप बने रहिए इस चैनल के साथ। अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो कैसी लगी। आने वाले समय में मैं आपके लिए, अ, लाइव आपके लिए कराएंगे। ठीक है, और, अ, आपको बता रहा हूँ ऐसे छोटे-छोटे टॉपिक मैं इस वीडियो में लेके आऊँगा आप सभी के लिए, तो जहरीली ट्रिक के साथ। बिल्कुल हाँ सही कहा, जैसे अभी मैंने ये आपको ट्रिक कराई है ना, बिल्कुल सेम टू सेम ऐसी आपको ट्रिक मिलेंगी। तो बने रहिए चैनल के साथ। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good night, good bye, love you all.